हेलो गाइज मेरे नाम देव है तो आज मैं आपको एक प्रोपटी दिखाने जा रहा हूं जो आपकी लोकेटेड है सेक्टर 67A में तो भी हम गॉल्फ कोर्स रोड पर खड़े हैं तो आए चलते हैं और उस प्रोपटी को देखते हैं अच्छा देखने से पहले मैं आपको लो जो बीडिंग देख रहे हैं और जो मेरे यहां से राइट की तरफ रास्ता जा रहा है वो सेक्टर 57 की तरफ जा रहा है चलो आएए और आपको आगे दिखाते हैं आप वीडियो एंजोई कीजिए मेरे लेफ्ट की तरफ जो आप देख रहे हो यह बानी सिटी सेंटर है और जो राइट की तरफ है वो एपी आई एल बिजनस क्लब है और अभी हम सेक्टर 63 में चल रहे हैं अब हम पहुंच चुके हैं सेक्टर 67 में अब यह आपको जो सामने दिख रहा होगा यह M3M अर्बन है और यहां से हमको लेफ्ट जाना है मात्र एक किलो मेटर की दूरी पर और अगर यहीं से इस चौक पे से हम राइट मुड जाते हैं तो आपका M3M मर लिना है और हमें ज अब जो यह राइट में देख रहे हों आप यह M3M की मार्किट है मात्र यहां से 500 मीटर के हमें अंदर जाना है और चलो आपको दिखाते हैं वहीं पर जाके अब हम कलोनी के बाहर पहुँच चुके हैं और आप लेफ्ट में देखो बेंटर हो गए हैं और यह लेफ्ट में हमारे जिम हैं फर्स्ट फ्लोर पर और आउमा आपको कलोनी का टूर कराता हूँ अब मैं आपको इंफोर्मेशन बता देता हूँ यह में रोड है वो है तीस फुट का और जो प्लोटों पे लग रहा है अंदर की साइड वह सारे बाइस फुट के रोड तो आईए चलो आपको अभी प्लोट दिखा देता हूँ और इसमें कनेक्टिविटी आपको सारी जै जानी की दुखान सारी फैसिलिटीज आपको अंदर ही मिल रही है तो आपको कलोट दिखाता हूँ कि यह आपको कलोनी का छत पर से नजारा दिखा रहा हूं कितनी डेविलप हो चुक यह कलोनी अल्मोस्ट 300 से 400 घर बन चुके इस कलोनी में पूर सेक्टर 67 ए लग जाता है यह आप देख रहे हो सारे यह आपको कलोनी दिख रही है वैशनों कलाव एन के वी तो यह भी इन किया यह इन्होंने काटके और बेच चुके इस सारी को तो इसमें भी आते रहते हैं थोड़े बहुतरी इसे लिए वह भी आपको दिखा देंगे तो आव आप इसी की बात करते हैं जो इन्होंने इसक इसको एट मंड्स हो गए काटे हुए तो भई आपको पीछे की साइड जो यह आपका सेक्टर 67 जो जिज जगह आपकी जमीन आती है सेक्टर 67 इमें आती है धुमसपूर जेल रोड गुडगावा तो यह आपको पूरा सेक्टर है यह जगह ऐसी है कि आप यहाँ पर लेके रहने के लिए घर बना सकते हो कोई इस वाली कलोनी में जो यह कलोनी में आपको दिखा रहा हूं इसमें आपको 16,000 रुपे गर से प्लोट स्टार्ट हो जाएंगे तो भाई वीडियो देखेने के लिए आपका धन्यवार थैंक्यू सो मच